जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, हनुमान चालीसा हम सब पढ़ते हैं, लेकिन कई बार हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद भी हमको वो फल नहीं मिलता है। कभी आपने सोचा है कि आखिर कहाँ कमी रह जाती है हमारी पूजा में कि हमें हनुमान चालीसा का फल नहीं मिलता? दोस्तों, हम कोई चीज बहुत जल्दी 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 करते हैं, जिससे कि हमें समझ नहीं आता कि हमने क्या जल्दी जल्दी बोल दिया है। कई लोगों को मैंने देखा है कि हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, उनका ध्यान कहीं होता है, चालीसा कहीं पढ़ रहे हैं, चलते फिरते पढ़ रहे हैं, किसी भी तरीके से बस उन्हें हनुमान चालीसा पूरी करनी है, चाहे वो समझ में आए या ना आए। तो ऐसे कैसे हो सकता है? आपको पूरे 24 घंटे में क्या प्रभु के लिए 5 मिनट निकालने का समय नहीं मिलता? उन 24 घंटों में से केवल 5 मिनट का समय निकालिए। उस 5 मिनट में आप बहुत ही अच्छे तरीके से एक एक अक्षर को बोल करके अच्छे से हनुमान चालीसा का पाठ करिए और देखिए कैसे हनुमान चालीसा का फल आपको नहीं मिलता, कैसे प्रभु आप पे प्रसन्न नहीं होते। आपको केवल एक एक चौपाई का उच्चारण अच्छे से करना है, बस इस चीज का आप ध्यान रखिए और प्रभु की आराधना कीजिए और देखिए प्रभु आपकी कैसे नहीं सुनते हैं। प्रभु आपकी सुनेंगे, आपकी चालीसा का भी फल आपको मिलेगा, हनुमान चालीसा का फल भी आपको मिलेगा। लेकिन आपको जो गलतियां कर रहे हैं, इन गलतियों को ना करें। सबसे पहली बात, हनुमान चालीसा जब भी आप पढ़ रहे हैं तो चलते फिरते बिल्कुल भी ना पढ़ें। एक जगह आसन लेकर बैठें, चाहे 5 मिनट के लिए आप उसे पढ़ें, लेकिन अच्छे से बैठकर पढ़ें पूरी हनुमान चालीसा को। दूसरी चीज, जल्दी जल्दी जल्दबाजी में हनुमान चालीसा बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। इससे आपको फल मिलने की जगह भगवान रुष्ट हो जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। तीसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप पूजा कर रहे हैं, हनुमान चालीसा कर रहे हैं, उसे बीच में अधूरा ना छोड़ें, क्योंकि हनुमान चालीसा संकट मोचन ऐसे हैं कि इसमें एक एक चौपाई का पूरा पूरा अर्थ है, पूरा पूरा मंत्र है, और किसी भी मंत्र को अधूरा छोड़ना मतलब आपने अपने संकट को आधा छोड़ दिया है, आपने अपना संकट पूरा नहीं काटा है। तो आप जब भी हनुमान चालीसा पढ़ें तो पूरे सही ढंग से और प्यार से और श्रद्धा के साथ पढ़ें और पूरी जरूर पढ़ें, ऐसा आपको बहुत ध्यान रखना है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि हनुमान चालीसा को सही ढंग से कैसे करना चाहिए। श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारि, बरनउँ रघुबर बिमल जसु, जो दायक फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन बिराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा बिराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंधन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज सवारे। लाए संजीवन लखन जियाए, श्री रघुबीर हर्षि उर लाए। रघुपति कीन्ही बहुत बढ़ाई, तुम मम प्रिय भरतहि सम भाई। सहस बदन तुम रोजस गावे, अस कह श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा, नारद सारद सहित अहिसा। जम कुबेर दिगपाल जहाते, कवि कोविद कहि सके कहाते। तुम उपकार सुग्रीवहि किन्हा, राम मिलाए राजपद दिन्हा। तुमरो मंत्र विभीषण माना, लंकेश्वर भय सब जग जाना। जुग सहस्त्र जो जन पर भानु, लील्यो ताहि मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मिल मुख माही, जलधि लांघ गई अचरज नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुमरे ते ते। राम दुआरे तुम रखवारे, होत न आज्ञा बिनु पैसारे।
सब सुख लहे तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। आपन तेज समारो आपे, तीनों लोक हाँकते कांपे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। सब पर राम तपस्वी राजा, तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। चारों जुग परताप तुम्हारा, है प्रसिद्धि जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, असबर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम हे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। तुमरे भजन राम को पावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे। अंत काल रघुबरपुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। और देवता चित्त न धरई, हनुमत से ही सर्व सुख करई। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाई। जो सत बार पाठ करे कोई, छूटहि बंदी महासुख होई। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, होए सिद्धि साकी गौरीसा। तुलसीदास सदा हरि चेरा, कीजै नाथ हृदय मह डेरा। पवन तनय संकट हरन, मंगल मूर्ति रूप। राम लखन सीता सहित, हृदय बसहु सुरभूप। सियापति रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। इस तरीके से आपको एक एक अक्षर करके हनुमान चालीसा को पढ़ना है, उच्चारण सही ढंग से करना है और देखिए हनुमान चालीसा का फल आपको मिलने लगेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिए ताकि जो लोग ये गलतियां करते हैं वो उन गलतियों को सुधार पाएँ और अपनी पूजा का पूरा फल ले पाएँ।
दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो कमेंट करके हमें जरूर बताइए और जितना ज्यादा हो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए। धन्यवाद।